हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं सी यू एट के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं। तो एन टी ए ने एक बार डेट एक्सटेंड कर दी है सी यू एट के एप्लीकेशन फॉर्म्स की। तो पीजी कोर्स का अगर आपने अभी तक सी यू एट का फॉर्म नहीं फिल करा तो अभी भी आप फिल कर सकते हैं। अब लास्ट डेट एक्सटेंड करके फोर्थ जुलाई कर दी गई है। चलिए देखते हैं आप कैसे नोटिस चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एन टी ए की साइट पे विजिट करना है, N T A dot A C dot in. उसके बाद यहाँ पे आपको जो है latest at the rate N T A वाला सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। आपको इस सेक्शन पे चेक करना है और यहीं पर आपको सेकंड नंबर पे नोटिफिकेशन दिख जाएगा, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन की डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। रीड मोर पे आप क्लिक करके इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे ही आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो इसमें देखिए यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है कि अब जो है फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट क्या हो गई है, फोर्थ जुलाई, और फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट हो गई है फिफ्थ जुलाई, यानी आप पाँच जुलाई तक के फीस पेमेंट कर सकते हैं। और फॉर्म जो सबमिट करना है आपको पूरा कंप्लीट फॉर्म आपको पा-, चार जुलाई तक के पाँच बजे तक के सबमिट कर लेना है, तब आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। और करेक्शन विंडो जो आपकी ओपन हो जाएगी वो हो जाएगी छः जुलाई को, यानी तीन दिन के टाइम होगा आपके पास जो है करेक्शन विंडो। अगर कुछ मिस्टेक हो गई होगी तो आप करेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद डेट एक्सटेंड होने के, एडिटिंग के कोई चांसेस नहीं होगा, तो आप ध्यान से फॉर्म आपको फिल करना है। और गलती अभी अगर आपने फॉर्म फिल कर लिया है तो आप एडिटिंग में चेंजेस कर लीजिएगा अगर आप कुछ चेंज करना चाहते हैं। और अगर आपने फॉर्म में कोई मिस्टेक्स नहीं करी है तो अच्छी बात है, और अगर फॉर्म ही नहीं भरा है तो अभी आप ध्यान से फॉर्म फिल कीजिएगा। पेमेंट करने से पहले ज़रूर चेक कर लेना आपने क्या-क्या फिल करा है, सब सही फिल करा है या नहीं, और अगर कुछ मिस्टेक करी है तो उसको पहले ही एडिट कर लीजिए, ठीक है ना। Thank you.